नमस्कार, संडे अन्फंडे रेस्पी में आपका स्वागत है जब भी किसे के घर खुसियां आती हैं तो हम पेड़े खाने खिलाने की बात करते हैं खुसियां छोटी हो या बड़ी कोई भी बच्चा घर में पास होता है तो हमें पेड़े चाहिए तो क्यों आज हम पेड़ा बनाते हैं पेड़ा बनाना बहुत ही आसाल है तो चलिए हम इसे स्टर्ट करते हैं पीड़ा बनाने के लिए 500 ग्राभ ममा निया यह मावा हमने घर पे ही बनाया है मावा रेश्प्री के लिंक हमने इस वीडियो के अंति में दिया हुआ है वहां से आप फालो कर सकते हैं 200 गराम भूरा लिया है हमने एक चम्मा देशी घी प्राई करने के लिए काजू गार्निस के लिए हरी इलाची सौत के लिए सबसे पहले हम मावा को भूनेंगे यह हमारा मावा सॉप्ट है क्योंकि यह घर का बना हुआ है अगर आपका मावा हाड हो तो आप मैश करके डानेंगे कि दालने से यह थोड़ा सॉप्ट हो जाते हैं और इससे आप धीमी हियाज पर भूलेंगे इससे हम चलाते रहें और इससे घोलन ब्राउन होने तक हम भूनेंगे माला हमने तीन मिनर तक भून लिया है अब यह बोल्डन ब्राउन हो वेया है अब हम गैस बंग कर देते हैं कि अब इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए आपको याद रहा है कि इतना ही ठंडा करना है कि टच करने पे हल्का गरम लगना चाहिए मावा ठंडा हो चुका है याद रहे कि इद्दम ठंडा नहीं करना है उंगली टच करने पर यह हल्का गरम लगना चाहिए अब हम इसमें मूरा मिलाएंगे अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे हम इसको हास्त मिलाएंगे इसमें इलाची डालेंगे अगर मावा गरम रहे तो उसमें चीनी डालेंगे तो वह पिघल जाएगा अगर ऐसा कभी हो जाए तो आप उसे ठायन चालू करके ठंडा कर लिए तब उसके बाद बनाएगे सबसे पहले लेके हम छुटा छुटा गोल करेंगे फिन काजू रखके ऐसे प्रेस करेंगे ऐसे ही एक एक करके सारे पेड़े हम बना लेंगे आप अपने मन मुताबिक लोई लेकर बना सकते हैं मुझे आसा है कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा इस संड़े यह रेस्पी अपने घर पे जरूर ट्राइक कीजिए और अपना एस्पीरियन कमेंट के जरी हम तक सेयर कीजिए ने संड़े मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए सोस्ति खाएं सोस्ति खिराज सोचता पर विशेद ध्यंदें बाई